South के सुपरस्टार Allu Arjun एक नए विवाद में फंसते नजर आ रहे हैं और उनके ऊपर एक लीगल एक्शन लिया गया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रीति और Filmy Files में आपका स्वागत है। जी हां दोस्तों, साउथ के सुपरस्टार Allu Arjun के खिलाफ FIR दर्ज हुई है और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साउथ के mega star Allu Arjun Pushpa the rising की रिलीज के बाद एक पैन इंडिया सुपरस्टार बन गए हैं। उनकी पॉपुलैरिटी का आलम यह है कि फैंस अभी से पुष्पा टू का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। कई ब्रांड्स ने उन्हें इंडोर्समेंट के लिए साइन किया है। इसी बीच Allu Arjun एक नए विवाद में फंसते नजर आ रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक एजुकेशन इंस्टीट्यूट ने भ्रामक प्रचार यानी एड में गलत जानकारी देने के आरोप में Allu Arjun के खिलाफ मामला दर्ज हुआ है। दरअसल Allu Arjun ने 6 जून को आईआईटी और एनआईटी के रैंकर्स के बारे में जानकारी देते हुए श्री एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के एक एड को प्रमोट किया था। अब इस पर सोशल वर्कर कोठा उपेंद्र रेड्डी ने आरोप लगाया है कि ये एड भ्रामक है और समाज को गलत जानकारी देता है। सामाजिक कार्यकर्ता ने अंबरपेट पुलिस के पास Allu Arjun के खिलाफ झूठी जानकारी देने का आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज कराई है और इस केस में कार्रवाई की मांग की है। बता दें, इससे पहले रैपिडो कंपनी के एक प्रचार पर टीएसआरटीसी ने आरोप लगाया था कि उन्हें गलत तरीके से पेश किया गया है। टीएसआरटीसी के सीईओ वीसी सज्जनार ने बाइक टैक्सी ऐप रैपिडो और Allu Arjun को भी चेतावनी दी थी कि वो उन्हें कानूनी नोटिस भेजेंगे। तो वहीं Allu Arjun पहले भी जोमैटो को एंडोर्स करने के लिए विवादों का सामना कर चुके हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।